जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, Defence Commando चैनल में आपका स्वागत है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको 66वीं बीपीएससी बिहार लोक सेवा आयोग 2020 के बारे में जानकारी देना चाहता हूं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। आप इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। मैं आपको सारी जानकारी दूंगा कि सारे बी पी 66वीं बीपीएससी जो है उसका जो आप फॉर्म कैसे फिलअप करें और फोटो कैसे स्कैन करें ताकि आपको किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, किसी प्रकार की करेक्शन करने की नौबत ना आए। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा और मैं अपने चैनल पे इसी प्रकार की ही वीडियो अपने चैनल पे प्रोवाइड करता हूं, तो आप मेरे चैनल से जरूर जुड़े रहें। तो चलिए मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि बिहार लोक सेवा, सेवा आयोग के तहत कितनी सीटें हैं और कौन से विभाग में कितना सीट है, मैं सारी जानकारी आपको दूंगा, तो आप इस वीडियो को देखते रहें। तो चलिए मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि जो 66वीं बीपीएससी है उसमें टोटल जो सीट है वो 731 है। टोटल सीटों की संख्या 731 है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको विभाग और पद का नाम बारी-बारी से आपको पढ़ के दिखाता हूं कि आपको कितने विभाग में आपको सीटें हैं और कितनी सीट है। तो चलिए आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको जो पुलिस उपाधीक्षक जिसको डीएसपी बोला जाता है उसका जो सीट है टोटल आपको आरक्षित में है आपको 11 सीट है, ठीक है। और अनुसूचित जाति में 5 सीट है, अनुसूचित जाति में अनुसूचित जाति जनजाति में आपको कोई सीट नहीं है। तो इस प्रकार आप यहाँ देख सकते हैं, मैं वीडियो यहाँ पे थोड़ा देर रोक सक रोके हुआ हूँ कि आपको सीटों की संख्या कितनी कितनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो निर्वाचन विभाग में अवर निर्वाचन पदाधिकारी की सीट कितनी है और कारा अधीक्षक कारा एवं सुधार सेवा निरीक्षालय गृह विभाग कारा में कितनी सीटें हैं, जिला समादेष्टा की कितनी सीटें हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि टोटल सीटों की संख्या कितनी है। और यहाँ पे उम्र की बात की जाए तो उम्र के से रिलेटेड भी मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ कि देखिए यहाँ पे जो उम्र है आपको अनारक्षित पुरुष के लिए जो है आपको 20 से 37 साल चाहिए, ठीक है, 20 वर्ष से 37 वर्ष चाहिए, ठीक है। अनारक्षित महिला आप पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष एवं महिला के लिए, ठीक है। तो जनरल की जो महिला है एवं बीसी फर्स्ट एवं यूबीसी के लिए आपको जो है 22 से आपको उम्र है 40 वर्ष, ठीक है, 22 साल से भी आप उम्र और प्लस 40 साल, ठीक है। और दूसरी जो है आपको जानकारी यहाँ पर ले सकते हैं एस सी एस टी एवं पुरुष महिला के लिए जो है 22 साल से लेकर के आपको 42 साल तक है, ठीक है। तो इस प्रकार आप पूरी जानकारी ले सकते हैं कि कितने वर्ष और कितनी एज इसमें दिया गया है, किस पोस्ट के लिए और कितनी कौन सी जाति के लिए, मैंने आपको बता दिया हूँ। और यहाँ पे देखिए आप जो देख सकते हैं टोटल जो सीट है आपको कितनी है, तो टोटल सीटों की संख्या मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि 731 है। यहाँ पे मैं आपको आगे जानकारी दूंगा कि टोटल सीटों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो देखते जाइए, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ सबसे ज़रूरी शैक्षणिक योग्यता के बारे में आपको मालूम है कि आपको बीए होना ज़रूरी है, यानी कि ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। आप किसी भी इसके समकक्ष या किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से आप इसको मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक अथवा समकक्ष परीक्षा में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है, ठीक है। आरक्षण की बात करें तो आरक्षण के बारे में आपको मालूम ही होगा, ठीक है, कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए आपको विशेष करके आरक्षण दिया जाता है एस सी एस टी के लिए। और यहाँ पे बात किया जाए कि आपको फॉर्म शुल्क की, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जन ज़रूरी बात यहाँ पे है फॉर्म के से रिलेटेड जो आपको मैं बताऊंगा ही, लेकिन देखिए यहाँ पे जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे देखना है जाति, ठीक है। और जाति कोड जो है देख लीजिए यहाँ पे एस एस टी के लिए जो है दो है, ठीक है, एस सी के लिए सॉरी दो है। और यहाँ पे देख सकते हैं अनुसूचित जाति यानी कि एस टी के लिए तीन और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए आपको चार, पिछड़ा वर्ग के लिए पाँच और आर्थिक रूप से कमजोर यानी कि ई डब्ल्यू एस जो होता है उसके लिए सात है। तो इस कोड को भी आप बड़ी बारीकी से देख करके डालें, इससे दिक्कत हो सकती है अगर आप अच्छा से नहीं डालते हैं तो। और इसको देख करके अच्छा से डालें, ठीक है। और आवेदन की जो प्रारंभ तिथि है वो भी मैं बताऊंगा और अंतिम तिथि है वो भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा, ठीक है। और उम्र सीमा की बात की जाए तो एक आठ दो हज़ार बीस से न्यूनतम उम्र सीमा बीस वर्ष एवं इक्कीस वर्ष और बाईस वर्ष, जो आपको वहाँ पे दिखाया गया था कि जो अनुसूचित जाति के लिए थी वो बाईस वर्ष और जनरल के लिए जो था वह बीस वर्ष था। इस तरह से आप इस तरह से आपको उम्र सीमा मैंने टोटली ऊपर बताया था, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसका जानकारी ले सकते हैं। और उम्र सीमा जो है उसको एक आठ दो हज़ार बीस तक इतना उम्र हो जाना चाहिए। और दूसरी बात की जाए यहाँ पे तो यहाँ पे देखिए आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जो शारीरिक क्षमता जो है आपको सिपाही विभाग के लिए जो भी मतलब आदमी जैसे कैंडिडेट आपको बिहार पुलिस सेवा या जिला समादेष्टा के लिए जैसे कि डीएसपी के लिए और जिला समादेष्टा के लिए जो अप्लाई करते हैं और पुलिस सेवा में आना चाहते हैं तो पुरुष उम्मीदवारों के लिए पाँच फीट पाँच इंच हाइट होना चाहिए और बत्तीस इंच सीना होना चाहिए, ठीक है, बत्तीस इंच सीना होना चाहिए, ठीक है, और पाँच फुट पाँच इंच हाइट होना चाहिए, ठीक है। और वहीं एस सी एस टी की बात की जाए तो पाँच फुट तीन इंच हाइट होना चाहिए, ठीक है। और महिला के लिए आपको जो हाइट है पाँच फुट दो इंच होना चाहिए। तो इस प्रकार आपने देख लिया है कि कितनी जो है ऊंचाई, जो शारीरिक क्षमता जो है कितना होना चाहिए आपको पुलिस विभाग की नौकरी लेने के लिए, जैसे डीएसपी हो गया और जिला समादेष्टा हो गया। और यहाँ पे बात की जाए तो आपको सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए जो है वह छः सौ रुपये शुल्क है, ठीक है, सामान्य वर्ग के लिए छः सौ और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए डेढ़ सौ रुपया है, ठीक है। तो इस प्रकार आपने साइबर कैफे से जाकर के जो दिव्यांग अभ्यर्थी है विकलांग के लिए डेढ़ सौ है, ठीक है। तो इस प्रकार आप अपना जो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। प्रारंभिक परीक्षा जो है वो आपको मालूम ही होंगे कि डेढ़ सौ अंकों की अब वर्तमान में एग्जाम हो रही है, जो दो घंटों की एग्जाम होती है, जो बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं, निगेटिव मार्क्स नहीं होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आपको पहले ही एग्जाम दिए होंगे तो आपको मालूम ही होगा, ठीक है।
और देखिए यहाँ पे जो मुख्य परीक्षा के लिए जो ऐच्छिक विषय होते हैं, जो आप आपको ऑप्टिकल सब्जेक्ट चुनते हैं, तो इसमें जो है आपको देख सकते हैं यहाँ पे कोड भी यहाँ पे ध्यान रखना है, बहुत बारीकी से कोड डलवाना है। ये नहीं कि मैंने इतिहास लिया है ऐच्छिक विषय में और कोड डाल दिया है कृषि विज्ञान का या भूगोल का, तो ऐसे नहीं होना चाहिए। आप अपना कोड विषय दोनों मिलान कर लें और पूरा बारीकी से देख करके ही अपना फॉर्म को सबमिट करें, ताकि इस प्रकार की कोई भी आपको अगर दिक्कत होती है तो आयोग जो है वो अपना कोई जिम्मेवारी नहीं लेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप उसको बारीकी से देख करके अपना फॉर्म फिलअप करें। ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि जो है 28/9/2020 है, ठीक है। 28/9/2020 से जो है आपका फॉर्म डलाने लगेगा और दिनांक 20/10/2020 को लास्ट तिथि है, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि जो है 20/10/2020 है और प्रारंभिक तिथि जो है 28/9/2020 है। तो इस प्रकार आप देख लिए कि जो प्रारंभिक तिथि जो है फॉर्म की कितनी है और अंतिम तिथि कितना है, इसको भी दिमाग में रखना है, ठीक है। अब आप इस प्रकार यहाँ देख सकते हैं कि जो आप कोई भी अगर फ़ोटो डालते हैं तो वो फ़ोटो आपको हाल फिलहाल का खींचा हुआ होना चाहिए, 5 से 6 रोज़ का होना चाहिए फ़ोटो खींचा हुआ, ठीक है। और दोनों कान स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए। अगर आप इसी फ़ोटो में कोताही बरतते हैं तो आपका फॉर्म जो है एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाता है। और हिंदी इंग्लिश दोनों जो है जो सिग्नेचर करते हैं वो स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए और अपना जो स्पेलिंग वगैरह भी होता है अच्छा से मिला ले, ठीक है, ताकि बाद में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। और जाति रिलेटेड भी आप अपना जो S C S T O B C जो भी कास्ट से मतलब बिलोंग्स करते हैं तो उसके अच्छी तरह से मिलान करके ही अपना क्या करें कि उसको अपलोड करें, सबमिट करें, ठीक है। और यहाँ पे आप देख लें कि पूरी तरह से मिलान कर ले। और जो भी आप ईमेल, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देते हैं और जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसको आप अंत तक, अंत तक सुरक्षित रखें। जो भी फोटोग्राफ आप पाँच जैसे छः फोटोग्राफ निकाले तो एक तो आपने अपलोड कर दिया और जो छः फोटोग्राफ आप निकाले हैं तो फोटो में से कम से कम 5 फोटो आपको अंत तक मांगा जाएगा, तो उसको आप सुरक्षित रखें, ठीक है। मैं सारी जानकारी आपको दे रहा हूं कि ताकि आप इसमें किसी प्रकार की दिक्कत न करें। और ऑनलाइन आवेदन जब भी करने जाएँ तो आप एक अच्छे साइबर कैफ़े वाले के साथ मिलके आप अपना ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करें। और जो भी आप जैसे डॉक्यूमेंट्स आवेदन में दे रहे हैं वो डॉक्यूमेंट्स अपने पास सुरक्षित रखें, मूल दस्तावेज भी। अगर आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें, मैं उसका सॉल्यूशन ज़रूर बताऊंगा। अगर आपको कमेंट से संतुष्ट नहीं हो तो अबाउट सेक्शन से आप नंबर लेके मुझसे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। और इस प्रकार के और भी नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहे। जय हिंद, जय भारत।